प्रेश देवगन ने अपने फिल्मी करियर में गई सुपर हिट फिल्मों में काम किया है जिसे लोगों ने खूब पसंद भी किया है पर आज हम आपको अजय देवगन की आने वाली ऐसी साथ फिल्मों की बारे में बताएंगे जिसका दर्शब बेसबरी से इंतिजार कर रहे हैं हेलिकॉप्टर इला को बॉलिवर्ट डायरेक्टर प्रदीप सरकार डायरेक करेंगे इस फिल्म में रिदी सैन का जोल और नेहा धूपिया मुख्य भूमिकाओं में नजर आएंगी और अजय देवगन इस फिल्म के प्रोडूसर होने के साथ साथ गेस्ट अपीरियंस क के रूप में भी दिखाई देंगे और ये फिल्म 18 सितंबर 2018 को बॉक्स ऑफिस पर रिलीस होगी वही फिल्म देदेव प्यार दे में अजय देवगन तबू जिमी शेर गिल और रकूल प्रीट सिंग मुख्य भूमिकाओं में नजर आएंगे और ये फिल्म 19 अक्चूबर 2018 2018 को बॉक्स ऑफिस पर रिलीस होगी तो जल्धमाल एक कॉमेडी फिल्म होगी जिससे इंद्र कुमार डायरेक्ट करेंगे और ये साल 2011 में रिलीस हुई फिल्म डबल धमाल का सीक्वल होगा इस फिल्म में अजय देवगन निहारिका रायजादा निलकपूर और माधुरी द बॉक्षित मुख्य भूमिकाओं में नजर आएंगे और ये फिल्म 7 दिसमबर 2018 को बॉक्स ऑफिस पर रिलीस होगी वहीं बॉलिवड डिरेक्टर रोहिच्य टी चल्धी सिंगम का तीसरा भाग बड़े पर लेकर आ रहे हैं इस फिल्म में अजय देवगन मुख्य किरदार में नजर आएंगे सूत्रों से मिली खबर के अनुसार ऐसा कहा जा रहा है कि अजय देवगन की ये फिल्म बाहु बली को चकर दे सकती है और उनकी ये फिल्म साल 2019 को बॉक्स ऑफिस पर रिलीस होगी वहीं साल 2012 की सुपर हिट कॉमेडी फिल्म सन आफ सरदार का सीक्वल बह तक फाइनल नहीं हुई है वहीं सतंग नाम की फिल्म में बॉलिवड के जाने माने डायरेक्टर प्रकाश्चार डायरेक्ट करेंगे जो इससे पहले अजय देवगन के साथ गंगाचल राजनीटी और आरक्षिन जैसी सूपर हिट फिल्म में बना चुके हैं ऐसा कहा जा र से जादा उपसाहिद है आपकी राय कॉमेंट बॉक्स में सब्सक्राइब करेंग बॉलिवड से जिड़ी और देश्रस्ट फबरों के लिए सबस्काइब करेंग बॉलिवड चौंक्ष्री